सायोमी एयू का अनदर पोर्ट रोम आ चुका है जो कि 20.4.14 हेलो एवर्यवन आई एम एमके और वाचिंग टेक ऑफिस और इस वीडियों हम बात करने वाले हैं सायोमी एयू के 20.5.14 बीडा अपडेट के बारे में जो कि एक पोर्ट रोम है और इसे पोर्ट किया गया है हमारे एचन के तरफ से क्योंकि यह जो ओफिसिली सपोर्ट हमारे पोको डिवाइस के लिए काफी टाम पहले ही बंद हो गया है तो जितने भी अपडेट आते हैं सारे पोर्ट रोम होते हैं तो इस अपडेट के अंदर आपको ऑफिसली लोग के चेंज में नेखनी को मिल जाते हैं जैसे कि इसके अंदर आपको आप्डेट आन का सेशन अपड़ना होना सीमिलर है वह अपर इस रोम के प्रफोर्मेंस के बात करें तो आपको अच्छा खासा अंटूटू का स्कोर देखनी को मिल जाता है जो कि हमेशा मेंशा मेंडी एफस के रोम के उपर दिखाई देता है तो इस वाय जो प्रफोर्वाइस हलकी से बूस्ट की आप देखाई जब भी मैं यहां पर डिसेंट पर टाइप करता हूं आप देख से जो काफी किकली है जो यह फो करता है त्याप पर अनिमेशन कट आउट कर दिया गया जिसको आपको प्री रूटेट मिलता है तो आपको है जो यहां पर नेट सेप्टी का प्रॉलम रहेगा लेकिन अगर आप यहां पर ट्रिपल लाइन पर आने के बाद सेटिंग पर जानने के बाद इस ओप्शन को अगर आप इनिवल कर देखे हो जो कि मैजिक हाइड है तो आपका जो नेट सेप्टी बिल्कुली पास हो जाएगा तो आप बैंकिंग एपकर ट्राइग कर और अगर आप हो जब पेमेंट अगरा में प्रॉलम आ रहा है नो सिम डिडेक्शन का आ रहा है तो आप इसके ओफिशल ग्रूप पे जोईन हो सकते हूं आपको फुल सपोर्ट प्रॉइट कर दिया जाएगा कि इसे कैसे स्विक्स करना है बट कुछ इसको यहां पर बिल्क ओड को अगरता है जो पर फॉरेक्ट वर्किंग है और वागे अधर फॉंकिन भी आपको वर्किंग दहनी को मिलता है वह पर आएक हो जहां चेंज के बाद करते लोग के हिसाब से तो पहले में जो इस अभार के सेशन में डेहनी को नहीं मिरा था इमें है चर्दिशन को नह तो इसी ताकि informative वीडियो in future देखने के लिए चैनल को subscribe और बेले के इन पर click करके notifications को enable कर ले ताकि जब मैं वीडियो दूँ आपको जो notification मिल सके और आप उसे जो watch करके benefits ले पाओ वह अब अगर हम display के और आते हैं तो आपको यहां पर देखने को मिलता है font जो की change कर दिया गया है तो यही पे पहले आपको scanner का option देखने को नहीं मिल रहा था तो यह भी यहां पर जो add कर दिया गया है जो के पहले सामें missing दिखता था वही पे जो आप इसके name वगर edit कर सकते हो और साथ सी साथ इसे left right या फिर आप MIY 11 का है जो यहां पर notification panel यहां पर use कर सकते हो यहां पर hide गर आप कर सकते हो अपने notch को जो कि काम करता है और यहां पर dual status bar का कोई भी option नहीं है शिर्फ एक इसका patch provide किया गया है जिसे flash करने के बाद आप अपने notification area को timing के नीचे जो enable कर सकते हो ताकि कोई भी notification appear हो ताकि आप उसे watch कर पाओ देख पाओ बट speed meter इस side हमें so नहीं होता है वह पर आगी रात है तो home screen के अंदर वही सारे customization देखने को मिल जाते हैं जो कि फिर विए से मैंने आपको so किया था यहां फिर फिर फिंगर पूर तरगी से काम करता है कोई भी issues नहीं आता है security और जितने भी आपको apps वगरा मिल जाते हैं और यहां पर बैटी की details वगर security से कुछ latest है तो सभी application को यहां पर up to date कर दिया गया है ताकि आपको अच्छा सा details मिल सके full screen display पर हम आते हैं तो यहां पर आपको दिखने को मिल जाता है Android 10 का पिल्स और साथ यहां पर Google Assistant भी आपको जो दिखाई देता है जिसके आप यहां पर use कर सकते हो आप चाब तो इसे hide भी कर सकते हैं कुछ इस तरहीं किसे enable करते हैं उसकर आपको full screen view दिखने को मिल जाएगा और जब आप इसे enable करने के बाद recent पर tap करोगे तो आपको सारे animation देखने को मिलेंगे जो कि Android 10 के हैं बट यहां पर button पर enable करते ही आपको recent tap पर animation sometime missing देखने को मिलेगा तब आप देखते हैं तो यह proper तरहीं से काम कर रहा है बट इस startup में आपको आपको सोग किया तो आपको वो असे बट किया गया है पहले के मुकावले तो हलके सी smoothness आपको इसमें भी दिखनी को मिल जाएगा contact फ़गरा में थाउस किसे कर दिया गया है तो आपके आपको आपके प्रोपर तरहीं को मैनेज कर सकते हो कि किसे सो करना है और किसे हाइट करना है आएके उबर दे अपने सेटींग और एबाउर के पेज पेज़ इस जो माई डिवाइस का सेशन है यहांता आपको अस्पेक्स में देखने को मिलता है टू 1024 वञान का सेक्योर्टी पेज जो कि अभी वी बन मन्त का ओल्ल देखने को मिलता है और फिर इप माइनस के यहां पर जो करनेल यूज किया गा है अब आप थोई बोट चेंजिन करना चाहाते हो ताकि आप पपजी अच्छे से प्ले कर पाओ ताप करनेल बोट चेंज कर सकते हो और प्रफोएंस और ज्यादा बूस्ट कर सकते हो मैं आपको यही कहना चाहाँ कि अभी भी आपको उतना परफेक्ट परफोएंस देखनी को नहीं मिलेगा पपजी के उपर जितना कि आपको जो MIY11 पर या किसी कस्टरों पर गर पाते हो क्योंकि अभी भी है तो इसे अंदर काफी इंप्रोफ्मेंट हो रहा है डे बाइड तो आपको जो हैवी उसे पर थोई बूस्ट कम्या दिखनी को मिल सकता है तो आज के लिए इतना ही उमेद है कि मैंने आपको कम्प्लेट इटेल दे दिया है तो कोई भी डाउट है आप पर गुरूफ अगरा मैं आस्कर सकते हो क्योंकि अभी कमेंट बॉक्स डिसेवल है और क्यों डिसेवल है इसको पर एक डेडिकेट में वीडियो देने वाला तो वेट करें और वीडियो पसंद आता है और इस तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो चाहिए इंफरमेटिव चानल को सस्क्राइब करें और नोटिशन को इनेवल जरूर करें ताकि जब भी मैं वीडियो दूं आपको नोटिशन मिल सकें